How to prevent conjunctivitis. आज की ये जो हमारी डिस्कशन है उसमें ये देखेंगे कि ये बेसिकली होता क्यों है, ये spread कैसे होता है, कैसे इसको रोका जा सकता है, कौन-कौन सी चीज़ें हमें नहीं करनी चाहिए एंड थिंग्स लाइक दैट। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है ये पब्लिक हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मॉनसून की सीजन जो है ये जनरली conjunctivitis वाली सीजन होती है। इसमें ये आंख के साथ जुड़ा हुआ ये जो डिजीज है वो बहुत ही कॉमन हमें देखने को मिलता है। लेकिन 2023 का जो मॉनसून है ये अपने आप में बहुत ही खतरनाक बन गया, क्योंकि हमारे देश के लगभग हर एक कोने में ये conjunctivitis के केसेस जो है वो हमें देखने को मिल रहे हैं और वो काफ़ी स्पीडली जो है वो काफ़ी रैपिडली ये spread भी हो रहा है। अब अच्छी खबर यह है कि ये जो conjunctivitis के केसेस हैं हमारे देश में जो हमें देखने को मिल रहे हैं, तो उसमें 90% जितने केसेस जो हैं ये एक हफ्ते के अंदर ठीक हो जाते हैं। 90% के केसेस के अंदर जो सिम्टम्स हैं वो एक हफ्ते के अंदर रिजॉल्व हो जाते हैं। लेकिन 10% जितने केसेस ऐसे हैं जिसमें जो infection है वो और ज़्यादा सीवियर हो जाता है, और उसके पीछे one of the main reason जो है वो ये है कि हमारे देश के लोगों की एक आदत है, जब भी हमें कुछ होता है या फिर ऐसा लगता है, लेट्स से कोरोना है या फिर इस केस की बात करें conjunctivitis की, तो अगर किसी दोस्त को, रिश्तेदार को हुआ है, हमें पता है कि वो अब ठीक होने लगा है या फिर ठीक हो गया और फिर हमें ये डिजीज़ हो गया, तो हम क्या करेंगे, हम डॉक्टर के पास पहले नहीं जाएंगे, हम पहले अपने दोस्त या फिर रिश्तेदार को कॉल करेंगे और पूछेंगे कि भाई आपने कौन-कौन सी दवाई ली थी, क्या-क्या किया था, डॉक्टर ने क्या कहा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। और फिर व्हाट्सएप पर उसी ड्रॉप्स के, उसी ल्यूब्रिकेंट के फ़ोटोज़ मंगवा के हम मेडिकल स्टोर जाके वही ल्यूब्रिकेंट लेकर यूज़ करने लगेंगे और ये सोचेंगे कि हम ठीक हो जाएंगे। लेकिन 10% जितने केसेस ऐसे हो जाते हैं जिसमें infection और ज़्यादा सीवियर हो जाता है, the reason number one is कि वो डॉक्टर्स के पास नहीं जाते, and the second number is कि वो राइट ल्यूब्रिकेंट जो हैं, जो राइट ड्रॉप्स, उनके लिए जो राइट ड्रॉप्स हैं वो यूज़ नहीं करते हैं, किसी और के लिए जो राइट ड्रॉप्स हैं वो यूज़ करते हैं और इसकी वजह से infection जो है वो काफ़ी ज़्यादा सीवियर हो जाता है। तो ये चीज़ हमें बिल्कुल नहीं करनी है, right. This is lesson number one कि अगर conjunctivitis हुआ है तो डॉक्टर के पास जाइए, भले ही 100 रुपये 200 रुपये आपको एक्स्ट्रा देने पड़े, बट गो फॉर इट, क्योंकि वरना ये infection जो है वो लगभग लगभग 2-3 हफ्ते या एक महीने तक भी चल सकता है, which is very very annoying. अब दोस्तों एक ये भी प्रश्न है कि क्यों ये होता है और कैसे इसके spread को रोका जा सकता है। तो conjunctivitis जो है ये बेसिकली एक प्रकार का इन्फ्लेमेशन या फिर इसका दूसरा नाम है infection है, राइट। और जो हमारी आंख होती है उसका जो आउटर लेयर है जिसको कहते हैं conjunctiva, तो ये conjunctiva जो है वहां पर होने वाला infection जो है इसको कहते हैं conjunctivitis, राइट। अब ये वायरस से होता है, अलग-अलग प्रकार के वायरसेस की वजह से ये होता है। तो एक है एडिनो वायरस, एक है हर्पिस सिम्प्लेक्स वायरस, एक है इन्फ्लुएंजा वायरस और एक है कोरोना वायरस। तो ये चार प्रकार के जो वायरस हैं इसकी वजह से ये conjunctivitis हमें होता है। याद रखिएगा, यूपीएससी या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये ट्रिकी क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है। थोड़ी चीज़ें आपको याद भी रखनी पड़ेगी। तो ये जो वायरसेस के नाम है वो आप याद रख लीजिएगा। आपको ऐसा प्रश्न पूछा जा सकता है कि नीचे दिए गए वायरसेस में से बताइए कि कौन सा वायरस ऐसा है जिसकी वजह से ये conjunctivitis जो है वो नहीं होता है। तो आपको पता होना चाहिए कि ये चार वायरसेस की वजह से हो रहा है, इसमें से कोई फिफ्थ नेम इसमें ऐड हुआ है तो वो नहीं है। एक ये मेथड है। दूसरी चीज़, आपको ऐसा भी ट्रिकी क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है कि ये वायरस से होता है, वायरस और बैक्टीरिया दोनों से होता है, सिर्फ बैक्टीरिया से होता है या फिर ये वायरस बैक्टीरिया से नहीं होता है। इस प्रकार का क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। तो this that's why I am saying कि ये इंपॉर्टेंट है, ये चार वायरसेस के नाम, और पता चल गया कि वायरस से तो होता ही है। इसी के साथ साथ कुछ ऐसे रेयर केसेस हैं, रेयर ऐसे केसेस हैं जिसमें सेकेंडरी bacterial infection में ओकर फॉलोइंग viral conjunctivitis. तो conjunctivitis के बाद सेकेंडरी bacterial infection भी हो सकता है। इस चीज को आपको याद रखना है, इस चीज के बारे में आपको पता होना चाहिए। अगर कंफ्यूजन है तो इसकी और गहराई में आप गूगल कर सकते हैं और डिटेल्स में जा सकते हैं, right? If you want, if you are interested और if you want to know more about it. वरना अभी तक की जो हमारी डिस्कशन है वो पर्याप्त है। आपको पता चल गया कि एक सेकेंडरी bacterial infection भी हो सकता है। रही बात ट्रांसमिशन की, राइट, तो ट्रांसमिशन के पीछे एक ही रीजन है, दैट इज कि अगर किसी व्यक्ति को conjunctivitis हुआ है और वो अपनी आंख जो है उसको उन्होंने टच किया और उसके बाद उन्होंने किसी सरफेस को टच किया या फिर आपके साथ हैंडशेक किया, राइट, तो वो वायरस जो है वो आपके हाथ में आ गए और फिर अगर आपने आपकी खुद की आंखों को टच किया तो इस प्रकार से ये ट्रांसमिट जो है वो होता है। ये चीज़ याद रखिएगा, सिर्फ किसी की आंखों में देखने से, राइट, ये डिजीज़ जो है वो नहीं होता है। शायद आपको किसी की आंखों में और गहराई से देखने से प्यार हो जाए, दैट्स अ डिफरेंट थिंग, लेकिन conjunctivitis जो है वो ऐसे spread नहीं होता है, राइट। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा कि सिर्फ किसी को देखने से ये नहीं हो जाएगा। और लोगों को जो चश्मा पहनाया जाता है ना, लोग चश्मा पहनते हैं, उसके पीछे मेन रीज़न ये है कि उनके खुद के हाथ जो है वो उनकी आंखों में ना चले जाए, इसकी वजह से वो चश्मा पहनाया जाता है, या फिर डॉक्टर कहते हैं कि आप चश्मा पहनिएगा, वरना ऐसा नहीं है कि आप चश्मा पहनेंगे तो फिर दूसरे लोगों को नहीं होगा। तो ये एक मिथ है, ये चीज़ भी पता होनी चाहिए। रही बात बच्चों की, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि बच्चे जो हैं वो ज़्यादा वल्नरेबल हैं, it's nothing like that. But the thing is कि बच्चे बच्चे होते हैं, तो बच्चे जो हैं वो खेलते खेलते अपने हाथ जो हैं गंदे हाथ या फिर ऐसे ही अपनी आंख को छू लेंगे, फिर उसके बाद फिर से खेलने लगेंगे। तो एक दूसरे में होने के चांसेस जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि बच्चे जो है वो जनरली इस प्रकार की चीज़ों चीज़ों के लिए मीन्स में they are बच्चे, राइट, तो वो उनको उतना ज़्यादा पता नहीं होता है। लेकिन अगर कोई बच्चा जो है वो जनरली हेल्थी है और हैंड हाइजीन को अगर वो बच्चा प्रैक्टिस करता है, उसकी एक अच्छी आदत है, बच्चों को अच्छी आदत सिखाई जा सकती है। This is a thing that we can do. तो अगर हम उनको सिखाते हैं कि देखो बेटा या फिर बेटी के आप हाथ धोकर खाना खाइए, राइट, अभी ये डिजीज़ चल रहा है तो आपकी स्कूल में अगर आप खेल रहे हो तो मेक श्योर कि आप अपनी आंखों पर हाथ ना लगाइए। अगर आपको ऐसे इरिटेशन हो रहा है तो फिर हाथ धोइए साबुन से और उसके बाद ही पानी, पानी से अपनी आंखों को साफ कीजिए। इस प्रकार की अगर कोई प्रैक्टिस करता है तो बच्चों के अंदर ये spread नहीं होगा। वरना ऐसा बिल्कुल नहीं है कि बच्चों को ये ज़्यादा होता है, बच्चे ज़्यादा वल्नरेबल, बच्चे इसलिए वल्नरेबल हैं क्योंकि उनकी हैबिट्स की वजह से, right. What happens in conjunctivitis actually होता क्या है, तो इरिटेशन होता है। आई एम श्योर कभी ना कभी तो ये चीज़ आपको हुई ही होगी, मुझे भी हुई है, राइट। आई थिंक ट्वाइस अभी तक के जीवन में दो बार ऐसा हुआ है। क्यों मानसून के सीजन में ये काफ़ी ज़्यादा, और when I was a kid उस समय पर तो ऑफकोर्स बच्चे बच्चे होते हैं एज you know, तो और मैं भी एक छोटा बच्चा था उस समय पर, दैट्स वाई। एनीवेज, मजाक की बात है एक साइड, वरना ये टॉपिक जो है वो ख़त्म नहीं होगा। The eyes become red suddenly, right, और जो हमारा वाइट पार्ट होता है ये वाला, तो ये लाल हो जाता है as we all know. Irritation होता है, खुजली होती है, राइट, और इचिंग, इचिंग जैसी फीलिंग आती है और पानी निकलता रहता है हमारी आंखों में से। ये जो रेड होने के पीछे जो रीज़न है, the redness and the itchiness are due to immune response. हमारा बॉडी जो है ये पैथोजन के खिलाफ लड़ता है, तो ये इम्यून रिस्पॉन्स की वजह से हमारी आंख जो है वो लाल हो जाती है और इचीनेस फील होती है। और जो पानी निकलने के पीछे मेन रीजन जो है आंखों में से, that is due to irritation of the nerves on the ocular symptoms, right. ये प्रोटेक्टिव रिस्पॉन्स है अगेन हमारे शरीर का, तो इसकी वजह से हमारी आंखों में से पानी निकलता है। इसका क्योर क्या है? क्योर बहुत ही सिंपल है, आई ड्रॉप्स जो हैं वो इसका क्योर है। लेकिन आई ड्रॉप्स में भी कुछ ल्यूब्रिकेंट्स आते हैं, कुछ एंटीबायोटिक्स आते हैं, कुछ स्टीरॉइड्स आते हैं, राइट। रेयरली डॉक्टर्स को एंटीवायरल्स का इस्तेमाल करना पड़ता है, लेकिन self medication is not good for this conjunctivitis at all. Self medication जो है मीन्स आपको पता नहीं चलेगा कि आपको जो हुआ है वो bacterial infection है या फिर रेगुलर infection है। तो अगर आपको लेट्स से bacterial infection हुआ ही नहीं है और आप फिर एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इससे आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। और ऐसा भी है, होता है कि अगर आप स्टेरॉइड ड्रॉप्स या फिर एंटीबायोटिक्स का खुद ही इस्तेमाल करेंगे तो ये आपकी आंखों के लिए भी उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है। तो बेस्ट सलाह यही है कि अगर conjunctivitis हुआ है, किसी और को भी हुआ है, तो उनको बताइए कि भाई डॉक्टर के पास जाइए। हर एक व्यक्ति के लिए मेडिसिन जो है वो आपको लग सकता है कि मेडिसिन सेम ही है, लेकिन हर एक व्यक्ति के लिए अलग हो सकती है, वो डॉक्टर ही उनको वही बता सकते हैं। प्रिकॉशंस की बात करें तो हाथ धोना, धोते रहना है। अगर Conjunctivitis हुआ है तो स्विमिंग पूल में मत जाइए, वैसे भी अगर जा रहे हैं तो थोड़े टाइम के लिए अवॉइड कीजिए, बिकॉज अगर कोई व्यक्ति वहाँ पर आ गया तो फिर ये ईजिली दूसरे लोगों को भी हो सकता है। आई मेकअप्स और ब्रशेस जो हैं उसको दूसरों के साथ शेयर ना करें, और टॉवल्स और पिलोज जो हैं वो भी किसी के साथ शेयर ना करें। इसी के साथ साथ लार्ज पब्लिक गैदरिंग्स को अगर हो सके तो अवॉइड कीजिए। बच्चों को पर्टिकुलरली अगर उनको conjunctivitis हुआ है तो उनको स्कूल मत भेजिए उस दिन के लिए, और हाथ को धोते रहना है। टीवी, रिमोट, मोबाइल, दूसरी चीज़ों को टच करने की वजह से भी ये spread होता है, और जो डॉक्टर्स कहते हैं उनकी एडवाइस को आपको फॉलो करना है। तो ऐसी चीज़ें करेंगे तो ये ईजिली हम इसको क्योर कर सकते हैं। That's basically everything in today's discussion. I hope आज की इस डिस्कशन से आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली होगी। I'll see you soon with some more interesting topics. Till then, enjoy your studies. God bless you all. जय हिंद।